नमस्कार बोलता बिहार नियूज मेडिया में आपका स्वागत है अपराधी घटना को लेकर प्रसासन हाई अलर्ट गस्ती में लापड़वाई ब्रतने के आरोप में साथ गस्ती प्रभाडियों को किया गया निलम्वित सुरक्षय वबस्ता को लेकर नच 28 पर चलाई गई बाहन चेकिंग मंगलबार किस्ता मोटर साइकल सबार अपराधियों के तांडब के मद्य नजर बेगुष राय प्रसासन हाई अलर्ट पर है जिसका असर गुद्ध बार को तेगरा नच 28 चौक पर देखा गया हराकि इससे पुर्वी एनच 28 पर अधारित घटनाओं का अपना इतियास रहा है तेगरा पेट्रोल पंप से लेकर अधार्पुर चोक तक लूट पात गोली मार देना चाको मार कर छीन छोड़ लेना आम बात रही है एक माह पुर्वी एनच 28 के पास बैंक से दिन दाहारे हथियार अपराधियों ने 20 लाख रुप्य की लूट की थी एक बर्श पूरु पेट्रोल पंप के सामने होमगाड के जबान को अपराधी ने गोली मार कर अपना सिकार बनाया था पुना 13 सितंबर मंगलबार को कड़ी 5 बजे अपरहन में मोटर साइकी सबार दो अग्यात अपराध से लेकर चकिया मलीपूर तक अपराध का तांडब मचाया जिससे इस छेत्र में भी दो लोगों को गोली मार का निसाना बनाया गया और कुल 10 बैक्ति जक्मी हुए जिसमें से एक बैक्ति की हत्या भी हो गई जिस गस्ति के समयलापरभाही ब्रतने के आरोप में एन एच छ चेत्र के साथ गस्ति प्रभावियों को बेगुष राय एस्पी ने किया निलंबित जिसमें तेग्रा थाना के गस्ति दल के प्रभाड़ी एस आई कृष्ण कुमार भी निलंबित हुए जिला प्रैसासन की निदेशा नुसार प्राता काल से ही तेग्रा एन एच चोक पर प्रखर्ण विकास प्रदादी काडि संदीप कुमार पांडे एवं एस आई राज कुमार पासमान के द्वारा पुलिस बल के साथ सुरक्षा एवं बिधी ब्यवस्ता को बनाए रखने को लेकर बाहन चेकिंग अभियान चला कर छोटी गाड़ी एवं मोटर साइकिल तथा संदे अस्पद लोग की सखन जाच अभियान चलाए गई इसके अलाबे अधारपुर्ट चोग के समक्ष अबन निरिक्षक मुकेस कुमार सुमन एवं एस आई साहिव दयाल से अपने दल बल के साथ अभियान में जूटे रहे वहीं बगड़ाहा चोग पर स्रम प्रवरतन प्रविकारी ब्रणी संदीप कुमार एवं तेहरा थाना के एस आई लाल बाबुराई बिविद बिविद बेवस्था बनाय रखने को लेकर मुस्तेद रहे